नमस्कार, BIJNOR Tak में आपका स्वागत है। बीती रात्रि में ज्वेलर की दुकान में चोरों ने कुंबल लगाकर लाखों के आभूषण व नकदी चोरी कर ली। सुबह दुकान में कुंबल लगा देख उसके होश उड़ गए। घटना की जानकारी पुलिस को मिलते ही पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। मौके पर स्थानीय पुलिस सहित एसपी सिटी और कई थानों की पुलिस मौके पर पहुंची और जांच में जुट गई। थाना चांदपुर की जलीलपुर में कमल सैनी पुत्र धर्मवीर सैनी की सुनार की दुकान है। बीती रात्रि में चोरों ने दुकान के पीछे से कुंबल लगाकर दुकान में रखी ज्वेलरी चोरी कर ले गए। सुबह दुकान खोलने पर सामान बिखरा हुआ देख उसके होश उड़ गए। घटना की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने घटना स्थल का निरीक्षण किया और घटना की जांच में जुटी। दुकान में लगे कैमरे के आधार पर पुलिस घटना को खोलने के प्रयास में लगी है। घटना स्थल पर कई थानों की पुलिस फोर्स के साथ एसपी सिटी लक्ष्मी निवास मिश्र मौजूद रहे। पुलिस घटना की जांच में जुटी थी तथा फॉरेंसिक टीम ने घटना स्थल पर नमूने लिए। दुकान स्वामी कमल सैनी के अनुसार चोरों ने दुकान में रखी साठ हजार की नकदी व लगभग सोलह किलो चांदी व सोने की चार अंगूठी चोरी होने की बात की है। लगभग दस लाख रुपए की चोरी होना बताया है। वहीं पीड़ित की पत्नी सरिता सैनी ने बताया कि उसके पति के साथ पहले भी 25 अप्रैल 2008 को बित्रौला फॉर्म पर लूट की वारदात को बदमाशों द्वारा अंजाम दिया गया था और कमल सैनी के साथ बदमाशों ने मारपीट कर घायल कर दिया था। इतना ही नहीं, पीड़ित परिवार अभी लूट के मामले से उभर भी नहीं पाया था कि बीती रात घटी घटना से पीड़ित परिवार सदमे में है।